वाईज आप इमेज देख रहे हैं इसकी कटिंग हम सीखेंगे बहुत आसान तरीके से मुझे किसीने यह बोला है कि udना इसी कुकिंग रेशिपी बनाती है उनका यह पर्माया इसके हिसाब से मैजें कितना आसान अप विडियो देखो और mazoo imagag Gesundheits ठाल के देंगा तो मैंने बो तो सबसे पहले एक पेपर ले लेंगे और चार इंच निचे एक निचान लगाएंगे अमने पिछले वीडियो में भी ऐसे ही बताया था आपको तो इससाब से मैं इसको भी कटिंग करके दिखा रहा हूं तो मार्किंग दिखनी रहा है तो चलिए हम मोटे पेंच से कर लेते हैं तो इस तरीके से हमने मार्कर से कर लिया है तो मार्कर से करने के बाद में हम इसको अभी क्लीन दिखाए दे रहा है तो देखिए इसका जो है सोल्डर जो है 14 इंच है तो हमने 5 इंच ही कम करके लिया है नहीं लिया है इस तरीके से करने के बाद में हम निशान लगाएंगे तो हमने यह सवाइंच के करीम में डाउन कर लिया है तो यहां से हम डाट को convert करेंगे ठीक है प्रिंसेस कट में करेंगे और उसके बाद हम यह दिखाएंगे कि डिजाइन कैसे होता है तो दिखेंगे हमने तो यहां से दिखेंगे 33 को 33 चेस्ट है तो उसी साथ से आदा इंज बढ़ा कि हम निशान लगा लेंगे क्योंकि होगा डाट देने वाले ठीक है इस तरीके से करने के बाद में हम क्या करेंगे कि यहां पर पौन एच के करीब बढ़ा के आई स्तरह से निशान लगा लेंगे तो इस तरुके से आरमोल कासे देंगे और बाद में हम सेप को सही करेंगे अमने आइडिया के लिए ऐसे कर लिया है क्योंकि यह ड़र्व वाले में एकदम पर्फेक्ट नहीं आता है ड़र्ड को क्रोस्द करने के बाद भाद ही पर्फेक्ट पर ऑता है अई इस तरह से NFC निशाण लागा लेंगे, जो 14 इंच है, और वहां पे एक निशाण लागा लेंगे. अब यहां पे 15 इंच माइनस करेंगे इसके इसाप से, तो देखिए, हाँ पर गाइँच पर आएगा. तो डाइंज पर हमको निसान लगा लेना है यहाँ पर निसान लगाने बाद हमको सेफ देना है जो प्रिंसेस कट का सेफ होता है उस सेफ को हमको देना है तो इस तरह के से स्केल से लगाना है तो स्केल से लगाओ आपको हाँ से जमता है जैसे मैं लगाता हूँ तो ऐसे भी कर सकते हो तो इसकेल से भी लगा सकते हो लेकिन इसकेल से क्या परफेक्ट नीचे तक नहीं आता है तो इस हिसाब से मैं थोड़ा दूर करके इस तरह मिला लिया ठीक है आप अच्छी तरह से से दो जैसे भी बैठे आपको बिठाना है से अच्छा दिखना चाहिए जो से हमने उपर मारा है डाट के लिए वही से यहां दे देना है तो इससे क्या होगा कि जब हम जोइंड करेंगे तो बरबर मिटो मिट बैटेगा इस तरह से डाट पॉइंट के निसान को हम सभी कर लेना है और डाइंज जो हमने यहां किया था कि तो हम यहां पर था इंज का ही एक अरड़ की लिए हम देंगे क्योंकि साइज जाड़ा वो नहीं है जैसे फरतन शौटा साइज है तो हमने क्या किया है कि शीप उतन ही डाइंज का हम निसान लागा है और हम ने सेंट्र में आधा तो तरीके से उतार लेना है और यहां प रही है को से कर लेना है ठीक है तो इस तरह कर लेंगे तो यहां पर देखी है हमने जितना लेंध उससे हमने डियाएक कि कर दिया एक किंछ करे तो एक से करें सट आइ सब्सक्राइब फर्स देना है इस तरह से से देंगे तो इद्वं पर्फेक्स को means HOLY कर लेंगे तो ımı 8 पो नुप आक आप लगा सकते। न्धाय तो इस तरह से मेजरमेंट करके आपको नीचान लगा लेब आपके क्या करना है 5000 होग講 निसान लगाने बाद जितना हमारा नीचे की तरफ बचा है उत्रहीं सिर्फ लगा लेंगे आप यहां पर क्या करेंगे कि 2-5 most लए आप कम जादा यहां कर सकते हो सेकै। तो यहां पर निशान लगा के आप जो आप इधर उदर भी कर सकते हो लेकिन तीन इंच पर दोगे तो अच्छा से दिखाई देगा तो उस हिसाब से करना है देखिए उपर जो है हमने निशान लगाया है थोड़ा अंदर लेके जाना है तो जितना है वहां से आदा इंच अंदर की तरफ कर लेना है और वहां से करने के बद में इस तरह से ले आके अच्छा दिखाई देगा अगर अंदर की तरफ लेना है तो अंदर की तरफ लेना है तो देखें तीन इंच के करीव ही है इस तरह से लाके यहां पे सेफ देते हुए यह डाट को बराबर करते हुए यहां पे लाके मिला देना है इस तरह से नीचे का जो सेफ है वो जहां भी देना है अब दे सकते हो नीचे भी दे सकते हो उपर भी दे सकते हो जहां मैंने लगा नहीं तब भूल गया था ठीक है तो अब इस तरह से हमारा हो गया अब इसको क्या करेंगे जो है यहाँ पर निशह कर सकते हो तो हम दोनों में से कोई भी एक decide करके लगा सकते हैं तो बराबर वो दिखाएगा जो अभी हमने लगाया वो बराबर जो है drawing के हिसाब से दिखता है लेकिन मैं cut मार रहा हूँ लेकिन अगर चाहिए तो आपको उस पर cutting करना है या इस पर cutting करना है तो मैं cutting करने के time इधा उधार कर लूँगा आप देखें मैंने एक इंच का निशान लगाया और लाके हमको वहाँ पर shoulder pin मिला देना है तो जितना चोड़ा यहाँ पर है उतना उपर कर सकते हो कम भी कर सकते हो आपके उपर है किस तरह का चाहिए shoulder का मैंने sim जो रखा है सवाएंच उसको भी आप कम कर सकते हो तो इस तरह के से कम करके भी बिठाओगे तो अच्छा ही दिखेगा अब हम इसको cutting करके आप देखते हैं कि कैसा ही दिखाई देता है तो rough cutting कर लेंगे आर्मोल के पास तो देखिए जितना डाट हमने लिया था उस पे रखके हमको सेट कर लेना है तो रखने के बाद में दोनों निशान बराबर मिल गए है तो हम आर्मोल को सेट कर लेंगे अगर उपर नीचे करना है आर्मोल को तो यहीं पर मेजर करके आप छोटा बड़ा कर सकते हो आपको यहीं पे चेक कर लेना है कि मेरा अर्मोल बराबर आ रहा है कि नहीं आ रहा है तो यहां पे चेक कर सकते हैं यहां पर चेक करके कटिंगर होगे तो एकदम पर्फेक्ट आएगा नीचे भी शेक कर लेंगे कि बराबर आ रहा है तो देखे किस तरह करने के बाद में बराबर ही आ रहा है थोड़ा 19 बेसे तो हम कटिंग में सुदार लेंगे उसको ठीक है तो अभी इस तरह से हम डाट को निकाल लेंगे पहले उपर वाले को आर्मोल के डाट को भी सई कर लेंगे उसके बाद हम बाकी आगे बढ़ेंगे ठीक है तो इस तरीके से अभी नेक का सेफ दो है मैं अभी पहले जो मार्किंग किया था उस पर नहीं करके दूसरे पर कर रहा हूं क्योंकि मुझे से यही आपको जहां सेफ अच्ण लगे आपको वाह करना है ठीके तो इस तरीके से ऐसा नहीं है कोई उसा formula नहीं है कोई तरीका नहीं है को यहां नहीं उसको हम cutting कर लेंगे आई ये cutting करने के बाद हम match करेंगे कि वह जो हमने design किया है उसको किस तरह से cutting करना है आज मैं दूसरा style आपको बता रहा हूं जो normal है बिल्कुल इस तरह से cutting करने के बाद में princess cut में अब बाद में हम इसको joint कर सकते हैं ठीक है तो इस तरह से करने के बाद उपर करके लगाना है आदा इंच के करीब जो मैं हमेशा बताता हूं कि जब भी close नेक होता है जो भी उपर से पीछे से आई होता है तो आदा इंच उपर बढ़ा लिया करो उस तरह से बढ़ा लेना है इस तरह के से देखिए हम को कीच के तोड़ा सीधा करना है निसान को यहां बढ़ा लेंगे अब क्या करेंगे कि देखिए उपर जह पjar कंए को अगर तो नीचे की तरफ जाना है अगर्ए शोन अगर पट्टा चवडा ज़ाना है अगर पट्टा पीछे का कम है तो आपको आधा इंच पर ही जाना है ठीक है तो इस तरह से करके यहां पर निशान लगा लेगे थोड़ा सा अंदर माइनर करके जाना है क्वाटर इंच के करीब में आर्मोल का सेफ देना है तो एकदम बरबर बैठता है सोल्डर से अंदर की तरह इकदम अच्छी तरह से बैक से दिखाई देगा इस तरह हमारा जितना भी अपर छेष्ट है 33 है तो आपको जो है फोर से डिवाइट करके सब आइट इंच पर निशान लगाना है इस तरह से नीचे का वेष्ट है 29 है तो महां डार्ट के लिए छोड़के बाकी निशान लगाना है इस तरह के से सीधा एक लाइन मारके एक इस्ट्रा लाइन मार लेना है ताकि हम डार्ट को जब मारेंगे तो बराबर बैठना चाहिए अब इसको हम कटिंग कर लेंगे कटिंग करके देखेंगे यह कैसा दिखता है ठीक है तो इस तरह के से कटिंग करके आपको दिखाता हूँ कि यह कैसा दिखाई देता है मतलब परफेक्ट बैठता है या नहीं बैठता है तो आप कपड़े पे कटिंग करके आपको इस तरह से अगर विलाउस बनाना है तो पहले लाइनिंग बना के ट्राइ करके आप चेक कर लो बराबर आता है या नहीं आता है अगर यह measurement है तो या तो आपका अलग कोई measurement है तो उससे भी इसको convert करके बना सकते हो ऐसा कुछ भी नहीं है हर size का आपको सीखना जरूरी नहीं होता है एक size आपने सीख लिए सब इस पे convert करके बना सकते हो यह बिल्कुली असान होता है कुछ भी इसमें समझने का काली चक्कर होता है बाकी कुछ नहीं होता है तो इस तरह से कोई भी size हो और कोई भी style में आपको बता रहा हूँ आप इसी से कोई भी size कर सकते हो किस तरह से करना है आपको दिमाग लगाना है अगर चाहिए तो मैं बता दूँगा कि किस तरह से कम ज़्यादा किया जाता है तो जिस तरह से हमने एक-एक measurement लेते जाओ automatic बैठता जाएगा तो इस तरह के से आपको करना है इस तरह बैक का डाट लगा के हो गया है ठीक है तो इस तरह से होने के बाद में friend को हम जो भी design इसको cutting करके आपको दिखाएंगे किस तरह से इसको काटा जाता है और किस तरह से बना जाता है तो इस मेरा cutting और cutting करने का तरीका आप लोग को पसंद आता है तो मेरे channel को जरूर like करो subscribe करो और दोस्तों में share कर लो ठीक है ताकि सबको ये video मिले सब देखके कुछ न कुछ सीखें मेरा cutting बिलकुल अलग है बिलकुल हटके और सबसे अलग है आप खुद ही देखो अलग है या नहीं है तो मैं अलग बताने की कोशिज करता हूँ और easy तरीका बताने की कोशिज करता हूँ ताकि आप लोग को ज़्यादा दिक्कत ना हो आसानी से आप लोग cutting करके आराम से stitching कर सको अपने सौप में अपने घर में जो भी आप करते हो जहां भी आप लोग को आसान हो जाए तो इसलिए मैं बता रहा हूँ इस तरह का cutting कोई बताता नहीं है आप किसी ने इस तरह का बताया नहीं होगा जिस तरह से मैं easy तरीका बताता हूँ और सिखाने कोशिश करता हूँ मैं बिल्कुल यहाँ पे एकदमी आसान तरीका बताता हूँ आपको खुद समझ में आता हुगा कितना आसान है देखो मैंने रख के cutting किया तरह से join करके आप चाहिए तो एक पार्ट में join करके एक तरफ का dart बंद करके भी कर सकते हो तो सुर्फ dart दिखाए देगा आर्मोल की तरफ का close कर दो तो नहीं दिखाए देगा सिर्फ dart दिखाए देगा बाकी cukसर कर लोगे जो आर्मोल का मैंने dart लगा था में cutting कर लोगे तो आपको यह cutting यह आपर दिखाई भी नहीं कर देगा तो पहले आप फर्मा cutting कर लो आइस तरह से close करके pack कर दो जब कपड़े पर cutting करो तो इस तरह से cutting करो जैसे मैंने joint किया इस तरीके से दों धी पर्फेक्ट आएगा यह भी joint को आप देखो मैंने नीचे वाले को जॉइंड कर लिया है इस तरह किसे जॉइंड करके एक पीस में आप कटिंग करोगे तो बहुत ही पर्फेक्ट बहुत ही बेतर इस दिखाई देगा तो जो फोटो में आप देखे हो इस तरीप उसका कट जो है दिखाई देता है प्रिंसेस का कटिंग गपर तरीका है अप देखो और इसको फॉलो करो ठीक है तो इस तरीके से यह दो जो चॉइंड करने के बांद में कैसा दिखता है थो एक बैतरीब दिखाई देगा यह कटिंग बहुत ही आसान है कुछ भी इसमें नहीं हैं मैंने जो तरीका बताया आप इसको फॉ आपने कोने बराबर समझ लिया है तो चलिए वीडियो एंड करते हैं अल्लाहाफिश्ट